जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy राजस्थान के सबसे लोकप्रिय यूट्यूब चैनल पर। यदि आप BSTC, PTT, SI, Rajasthan police किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब की निःशुल्क तैयारी करवाई जाती है। आज हम बात करेंगे बीएसटीसी का कि बीएसटीसी में कितनी आपकी अनुमानित कट ऑफ रहेगी। यदि आपने एग्ज़ाम दिया है बीएसटीसी का तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि आपका एग्ज़ाम हो चुका है, आप सभी का अच्छा एग्ज़ाम हुआ होगा और आपके कितने नंबर आ रहे हैं इस एग्ज़ाम में वो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो हम बीएसटीसी अनुमानित कट ऑफ के बारे में पूरी डिटेल से चर्चा करेंगे, वो भी अलग अलग कैटेगरी वाइज। और आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें। सबसे पहले हम बात करेंगे एसटी कैटेगरी की। प्रत्येक कैटेगरी वाइज बात करेंगे, मेल और फीमेल की अलग अलग यहाँ पर कट ऑफ रहती है। तो एसटी यहाँ पर मेल की और फीमेल दोनों की हम बात करें तो एसटी वाले जितने भी युवा है और जिनके मान लो 350 नंबर आ रहे हैं, मेल कैंडिडेट के 350 नंबर आ रहे हैं प्लस आ रहे हैं, तो इसका मतलब आप बिल्कुल सेफ हो, आपका बीएसटीसी करने का सपना निश्चित तौर पर पूरा होने की संभावना है। यदि आप फीमेल हो तो इसमें से 20 नंबर कम कर लें, 330 के प्लस यदि नंबर आ रहे हैं तो आप बिल्कुल यहाँ पर सेफ स्कोर हैं, इसलिए आप अनुमानित यहाँ से मान कर चलें। आगे हम बात करेंगे एससी कैटेगरी। यदि आप एससी कैटेगरी के अंदर आते हो तो आपकी मेल कैंडिडेट की मैं बात करूं, यदि आपके 380 390 प्लस है तो आप बिल्कुल यहाँ पर सेफ स्कोर में हो। ऐसा नहीं है कि इससे 5-10 नंबर आपके कम है फिर भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा, लेकिन मैं आपको बिल्कुल सेफ स्कोर बता रहा हूँ। और यदि फीमेल है तो इसे 10 से 20 नंबर आप कम कर लें, इतने नंबर यदि आ रहे आ रहे हैं तो आप निश्चित तौर पर बिल्कुल सेफ हैं और आपका बीएसटीसी करने का सपना पूरा होगा। यदि इससे कम आ रहे हैं तो हमारे चैनल पर आप तैयारी कर सकते हैं आगे राजस्थान पुलिस की। नेक्स्ट अगली हम बात करें यहाँ पर ओबीसी, बिल्कुल ओबीसी और एमबीसी कैटेगरी की हम बात करें यहाँ पर कि इनकी यहाँ पर कट ऑफ कितनी रहेगी। तो यहाँ पर मैं पिछली कट ऑफ से अनुमानित आपको करके बताऊं कि पिछली बार जो कट ऑफ रही थी उसके अकॉर्डिंग, लेकिन इससे पहले आपको बता दूं कि इस बार बहुत ही कम विद्यार्थियों ने एग्जाम दिया है, लगभग 4 लाख विद्यार्थियों ने एग्जाम दिया है। तो इस पिछली बार 7 से 8 लाख विद्यार्थियों ने आवेदन किया था, लेकिन इस बार लगभग चार साढ़े चार लाख विद्यार्थियों ने केवल आवेदन किया था। इस बार संख्या बहुत कम है। तो इसका मतलब यदि ओबीसी में हो और यदि आप 400 प्लस हो तो आप यहाँ पर बिल्कुल सेफ हैं, बिल्कुल मेल कैंडिडेट बिल्कुल सेफ है। यदि फीमेल हो और यदि आपके 380 390 नंबर है तो भी आप ओबीसी कैटेगरी में यहाँ पर इस बार सेफ हो, क्योंकि इस बार आपके फॉर्म आवेदन बहुत ही कम आए हैं, फॉर्म बहुत ही कम भरे गए हैं। यहाँ पर हम बात करें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, तो ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट के यही लेने वाला है 390 और 400 के लगभग आपका आंकड़ा रहने वाला है। इसके लगभग यदि आप हो तो बिल्कुल आप यहाँ पर सेफ कैटेगरी में हो, और जिनके 400 प्लस आ रहे हैं तो आप बिल्कुल घबराइए नहीं, आपका यहाँ पर निश्चित तौर पर होने वाला है। नेक्स्ट अगला देखें जनरल।
तो जनरल कैटेगरी में यदि आप हो और यदि आपकी 440 प्लस नंबर है, 430 440 प्लस यदि आपके नंबर है तो आप बिल्कुल मेल कैटेगरी में यहाँ पर बिल्कुल सेफ हो, आपको कोई नहीं रोक सकता। यदि आप फीमेल कैटेगरी में हो और यदि आपकी 410 या 400 प्लस यदि आपके नंबर है, फीमेल कैटेगरी जनरल यदि 400 प्लस है तो आप बिल्कुल यहाँ पर सेफ कैटेगरी में रहने वाले हो। तो इस प्रकार से आपकी ये कट ऑफ रहने वाली है। इससे थोड़ी बहुत ऊपर नीचे भी हो सकती है। अभी हम विद्यार्थियों का सर्वे कर रहे हैं, आप भी कमेंट बॉक्स में बताएं। जैसे ही सर्वे होगा तो हम अगले वीडियो में आपको और अनुमानित यहाँ पर कट ऑफ आपको बताएंगे, ताकि आपको यहाँ पर निश्चित हो सके। जिन विद्यार्थियों को लगेगा कि हमारा सिलेक्शन नहीं होगा तो हमारे चैनल से जुड़कर वो अन्य एग्जाम की भी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि अभी आपके पास समय है, अन्य एग्जाम की तैयारी आप कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।